एक बेहद विस्तृत रेगिस्तान के दिल में, जहां रेत की डूबती बार आंखों की दूरी तक फैली हुई थी, वहां एक खानदानी जमीन वाला यात्री जाती रहती थी, जिसे रेत के विचारित यात्री के रूप में जाना जाता था। उनमें से एक यात्री थी एक छोटी सी लड़की आयशा, जो एक दुर्लभ उपहार रखती थी। वह हवा की सुरीली बुलबुल सुन सकती थी और रेत की भाषा को समझ सकती थी। एक उम्र से ही आयशा की दादी, जाति की बुद्धिमान वृद्धा, ने उसे रेत के रहस्यों को सुनने की शिक्षा दी। उसने डूबती बार के बदलते पैटर्न, रेत के प्राणियों के बुलाने और हवा द्वारा गाए गए प्राचीन गीतों को पढ़ना सीखा। एक दिन जब आयशा पानी की खोज में रेगिस्तान में भटक रही थी, तो वह हवा पर एक हल्की सी पुकार सुनी। ध्वनि का पीछा करते हुए उसने रेत के बीच में एक घायल फॉकन को खोजा, जिसके पंख टूटे हुए थे और जिसका आत्मा कमजोर था। दया के प्रेरित आयशा ने फॉकन को अपने बाहों में लिया और उसके कान में शांति भरे शब्दों को फुसलाया। प्यार से हाथों से उसने फॉकन के पंख को स्प्लिंट किया और अपनी कम आपूर्ति से पानी प्रदान किया। दिनों तक आयशा ने फॉकन का उपचार किया, उसे तपती धूप से बचाया और अपने कम खाद्य सामग्री को बांटा। उत्तरदायी फॉकन ने आयशा को उड़ान के रहस्य, नेविगेशन की कला और रेगिस्तान के ऊपर उड़ने की स्वतंत्रता की शिक्षा दी। जैसे ही फॉकन अपनी ताकत वापस प्राप्त करता गया, उसने अपने पंख फैलाए और आयशा के ऊपर एक शानदार नृत्य में उड़ना शुरू किया। एक जीती जागती चीख के साथ यह क्रिया किया, यह आशा के साथ उड़ान भर गया, आयशा को आश्चर्य और कृतज्ञता के एहसास से भर दिया। उस दिन से आयशा को फल्कन विस्परर के रूप में जाना गया, जो उसकी जमीन और उसके प्राणियों से संबंध के लिए अपने जाति द्वारा पूज्य माना जाता था। वह संगठन वालों के साथ यात्रा करती रही, कठिन परिस्थितियों में उन्हें मार्गदर्शन करती रही और परिवर्तन की हवाओं का विवेचन करती रही। मिलकर वे रेगिस्तान में घूमते रहे, उनके आत्मा उस फौकन की तरह मुक्त थे जो कभी उनके बीच में था। और हालांकि आयशा की यात्रा कठिनाइयों और कष्टों से भरी थी, लेकिन वह जानती थी कि जब तक वह हवा की सुरीली बुलबुल की बात सुनती रहेगी, वह हमेशा अपने घर का रास्ता पा सकेगी।